नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि फल के बारे में कि यह दिन कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनके लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा कुंभ राशि फल के बारे में, जिसे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, अपनी क्षमताओं पर विश्वास रखकर काम करने से बहुत सी परेशानी का हल आज मिलेंगे, इसलिए दूसरों की अपेक्षा अपने निर्णय को ही प्राथमिकता दें। साथ ही रिश्तेदारों से संबंधित कोई विवाद सुलझने से रिश्तों में दोबारा मधुरता आएगी। कुछ विशिष्ट लोगों के संपर्क में आने आपकी विचार शैली में आश्चर्यजनक परिवर्तन आएगा। आपका व्यक्तित्व और सकारात्मक सोच दूसरों पर उचित छाप छोड़ेंगे। इसमें आर्थिक स्थितियां आपके पक्ष में है। कोई भी निर्णय लेने से पहले उसके सभी पक्षों पर उचित सोच विचार अवश्य करें, इससे आप जल्द ही उसके उचित परिणाम हासिल कर लेंगे। निकट संबंधियों के साथ भेंट मुलाकात आपको रोजमर्रा के तनाव भरे वातावरण से राहत देगी। साथ ही किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर विचार विमर्श भी होगा। दोस्तों, आपका व्यक्तित्व तथा पारिवारिक गतिविधियों में उचित समन्वय बनाकर रखना सभी को तनाव मुक्त रखेगा। आर्थिक निवेश संबंधी मामलों में अधिक ध्यान केंद्रित रखें, क्योंकि परिस्थितियां बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। अपनी मेहनत और कर्म पर विश्वास रखें, भाग्य अपने आप आपका साथ देगा। आपकी सकारात्मक सोच आपके व्यक्तित्व को और प्रभावशाली बनाएगी। राजनीतिक तथा सामाजिक गतिविधियों में भी आपका समय व्यतीत होगा तथा आपके महत्वपूर्ण संपर्क भी बनेंगे। बच्चों से संबंधित चल रही किसी समस्या का निवारण मिलने से राहत मिलेगी तथा पिछले कुछ समय से चल रही व्यक्तिगत समस्याओं का भी उचित समाधान हासिल होगा। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। चलिए दोस्तों, आप बात कर लेते हैं नेगेटिव की। इस समय रिस्क प्रवृत्ति के कार्य से दूर रहें, क्योंकि कुछ नुकसान होने की स्थिति बनी हुई है। बिना वजह किसी के साथ वाद विवाद हो सकता है। बेहतर है कि अपने कार्यों को व्यस्त रहें। गुस्से से परिस्थितियां और बिगड़ सकती है। दोस्तों, इस समय अपनी योजना को मित्रों व रिश्तेदारों से शेयर ना करें। कोई भी बात लीक होने से अपने बनते कामों में विघ्न आएंगे। अपने आसपास के लोगों से नकारात्मक गतिविधियों को नज़रअंदाज करें तथा अपने कार्यों में ही व्यस्त रहें, परंतु मनोरंजन तथा अपने मनोकूल कार्यों के लिए भी जरूर निकालें।
इससे मानसिक संपन्नता रहेंगे। किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करते समय अपने बजट का भी ध्यान अवश्य रखें। अपने महत्वपूर्ण कार्यों को नज़रअंदाज न करें। किसी संबंधी की वित्तीय समस्याओं को सुलझाने में आपका योगदान रहेगा। बहुत अधिक अनुशासन बनाकर रखने की अपेक्षा अपने व्यवहार में लचीलापन लाना ज़्यादा उत्तम रहेगा। दोस्तों, बाहरी गतिविधियों को अपने घर के हस्तक्षेप न होने दें। पारिवारिक छोटी मोटी नकारात्मक बातों को तुला न दें। कभी कभी आपका बहुत अधिक अनुशासन रवैया पारिवारिक लोगों को परेशान कर सकता है। किसी नज़दीकी मित्र या रिश्तेदार से मनमुटाव हो सकता है। इस समय अपने गुस्से व आवेग पर काबू रखें। दूसरों को सलाह देने से अपेक्षा अपने दृष्टिकोण में बदलाव लाएं तो उचित रहेगा। किसी धार्मिक स्थल पर कुछ समय जरूर व्यतीत करें, इससे मानसिक सुकून मिलेंगे। दोस्तों, आप बात करते हैं व्यवसाय की। पिछले कुछ समय से व्यावसायिक कार्य में आप बहुत अधिक मेहनत कर रहे थे। आज सकारात्मक परिणाम सामने आएंगे। परिवार के वरिष्ठ व्यक्तियों को सहयोग और सलाह आपको कामों में मदद करेंगे, परंतु अभी कोई योजना नहीं बनने के लिए समय उत्तम नहीं है। वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान रखें। परंतु अभी कोई नई योजना बनाने के लिए समय उत्तम नहीं है। वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान दें। इस वक्त बिजनेस में लापरवाही बिल्कुल ना करें, नुकसान की स्थिति बन रही है। साझेदारी के व्यवसाय में पारदर्शिता बनाकर रखें। गलतफहमी संबंधों में दरार डाल सकती है। अधिक पैसा अपने व्यवसाय पर न लगाएं, अभी परिस्थितियां अनुकूल नहीं है। दोस्तों, व्यवसायिक कार्य में दूसरों को अनुशासन करने के बजाय अपनी क्षमता पर विश्वास रखें, क्योंकि किसी और गलती की खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। ऑफिस में फाइलें और दस्तावेज संभाल कर रखें। प्रॉपर्टी या किसी खास काम के संबंधित डील करते वक्त सावधानी रखनी होगी। विश्वासघात होने की आशंका है। किसी ऑर्डर के रुक जाने से भी नुकसान हो सकता है। बेहतर है कि किसी अनुभवी व्यक्ति को मार्गदर्शन में ही निर्णय लें। दोस्तों, गृह गोचर अनुकूल बना हुआ है। आज बिल्डिंग, टीलिंग, मीडिया, मार्केटिंग आदि से संबंधित व्यवसाय फायदेमंद स्थिति रहेंगे। अत्यधिक कारोबार के कारण ऑफिस का काम घर पर करने की वजह से व्यक्तिगत कार्य स्थगित करने पड़ेंगे। कार्यक्षेत्र में स्टाफ और कर्मचारियों का पूरा सहयोग मिलेगा। आपका वर्चस्व बना रहेगा। मार्केटिंग तथा मीडिया संबंधी कामों में दूर रहें। इस समय लाभदायक संभावना दस्तक दे रही है। इन सकारात्मक परिस्थितियों को उचित सदुपयोग करें। वहीं बात करते हैं लव लाइफ की। अपने कार्य क्षेत्र के तनाव को घर पर हावी न होने दें। कुछ समय जीवन साथी व बच्चों के साथ भी अवश्य व्यतीत करें। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक स्वीकृति मिलने से चाहत मिलेगी। पारिवारिक माहौल सुकून भरा रहेगा। किसी विपरीत लिंगी मित्र से मुलाकात खुशी देगी। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता रहेगी। घर में किसी अविवाहित व्यक्ति का रिश्ता तय होने की संभावना है। दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना रखें, क्योंकि इस समय अहम का टकराव हो सकता है। प्रेम संबंधों में भी समय नष्ट न करें। तो पति पत्नी की परस्पर सहयोग एक दूसरे के मनोबल को बढ़ाएगा। प्रेम संबंधों को पारिवारिक स्वीकृति मिलने से दिक्कतें आ सकती है। दोस्तों, आप बात करते हैं स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। ज़्यादा तनाव के कारणों से दूर रहें। आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा। सिर्फ अत्यधिक व्यस्तता की वजह से थकान व कमजोरी महसूस हो सकती है।
ब्लड प्रेशर, डायबिटीज आदि से संबंधित व्यक्ति अपना अधिक ध्यान रखें। लापरवाही व तनाव की वजह से दिक्कतें बढ़ सकती है। दोस्तों, गिरने या किसी प्रकार की चोट लगने की आशंका बन रही है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। बेहतर है कि आज दिन घर पर ही व्यतीत करें। मौसम के अनुसार अपना खान पान तथा दिनचर्या रखें। खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है। इस समय लापरवाही बिल्कुल न बरतें। आयुर्वेदिक इलाज का अच्छा उपाय है। तो दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, घर में सुख समृद्धि और बरकत लाने के लिए रविवार के दिन आदित्य स्रोत का पाठ करना लाभकारी है। रविवार के दिन किसी भी नए काम की शुरुआत करने से पहले मीठा खाकर पानी पीना चाहिए। दोस्तों, रविवार के दिन एक बड़े पत्ते में अपनी मनोकामना लिखकर उसे बहते हुए पानी में प्रभावित करें। इससे आपकी जरूर ही मनोकामना पूर्ण हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों को भी शेयर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से, श्रद्धा मन से जय सूर्यदेव जरूर लिखें ताकि सूर्यदेव आपके सारे कष्ट को हर सके। धन्यवाद।